So hi everyone, this is Saurabh Thakur. और आज एक बहुत पुरानी बात है, दो ढाई साल पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी Jacques Lacan पर। तो बहुत अच्छी वीडियो बनाई थी, बहुत मेहनत की थी मैंने उस वीडियो में, और उसमें मैंने वो भी दिखाया था कि कैसे मेरे घर में बर्फ़ गिर रही है। एक मतलब मेमोरेबल एक वीडियो थी, बहुत उससे मेमोरी जुड़ी थी, मेरी यादें जुड़ी थी। लेक्चर के बीच में मैं लेकर गया था, दिखाया था कि देखो बाहर बर्फ़ गिर रही है, और बहुत बर्फ़ गिर रही थी। आज से कोई दो साल पहले की वीडियो थी, लेकिन उस पर कई लोगों को काफ़ी दिक्कत हुई। वो लोग या तो फिर Psychology के ही स्टूडेंट्स थे, लेकिन मैं उन्हें ये बात नहीं समझा पाया कि मैं ये लिटरेचर पर्सपेक्टिव से, लिटरेरी पर्सपेक्टिव से मैं Jacques Lacan के बारे में उनको बता रहा हूँ। हाँ, उसमें मैंने थोड़ी सी गलती भी की थी। उसमें जो तीन स्टेजेस इसकी है उसको मैंने चार कर दिया था और मिरर को मैंने उसमें मिक्स कर दिया था। हालांकि आज मैं ये सारी चीज़ें बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर कर दूंगा, लेकिन उस वीडियो से काफ़ी लोगों को दिक्कत हो गई थी। दो चार कमेंट्स मुझे ऐसे आए कि, ज़्यादा नहीं, दो चार कमेंट्स मुझे ऐसे आए कि मुझे वो वीडियो डिलीट करनी पड़ी। और मैंने सोचा कि चलो एक बार और ये वीडियो बनाएंगे। जब मैंने Psychoanalytic Literary Theory की सारी वीडियोस बनाई है, Sigmund Freud थियरी, सब कुछ मैंने उसमें कवर किया है। तो ये Jacques Lacan जो बच गया था, जिस जो वीडियो मुझे डिलीट करनी पड़ी दिल पर पत्थर रख के, वो उस पत्थर को मैं आज भरने वाला हूँ, है ना। काफ़ी मैंने कोशिश की है आज कि मैं सारी चीज़ें अच्छे से क्लियर कर पाऊँ, ठीक है। ध्यान से सुनना इस लेक्चर को, मज़ा आएगा, है ना। मज़ेदार चीज़ें हैं, बहुत माइंड बॉगलिंग चीज़ें हैं। चलो, तो Jacques Lacan फ्रेंच था। कई लोगों को प्रोनाउंसिएशन से भी दिक्कत थी, क्योंकि अब कई वर्क्स थे, उसमें वर्क का टाइटल था। अब हमें नहीं पता, हम इंडिया के लोग हैं, हमें नहीं पता कि फ्रांस में कैसी प्रोनाउंसिएशन होती है। इंग्लिश का मैं मानता हूं कि हाँ ठीक है, we are suppose to study English, British English, ठीक है, and we are not suppose to commit any kind of mistake while speaking English, ठीक है, वो मैं मान गया। लेकिन जब फ्रेंच या फिर कोई और कंट्री के वर्ड्स आ जाते हैं तो उसमें दिक्कत हो जाती है ना। चलो, तो Jacques Lacan, he was a French psychoanalyst and psychiatrist. बहुत ही कंट्रोवर्शियल था ये। Sigmund Freud के बाद ये एक ऐसा बंदा था जो बहुत कंट्रोवर्शियल बंदा था, ठीक है। तो इसी की वीडियो पे कंट्रोवर्सी जैसे मेरे मामले में हुई, वैसे ये भी बहुत कंट्रोवर्शियल बंदा था, क्योंकि ये बहुत सारी ऐसी चीज़ों की बात करता है जो एक्सेप्ट नहीं की गई उस टाइम के लोगों के द्वारा, ठीक है। तो Jacques Lacan, सबसे पहले मैं आपको इसके दो चार वर्क्स बता देता हूँ, है ना। टाइम हमारा जल्दी जल्दी वेस्ट ना हो, फटाफट से। On feminine sexuality, on feminine sexuality, ये बुक आई है 1975 में, ठीक है जी। एक ऐसा ही मिलता जुलता टाइटल है फेमिनिन सेक्सुअलिटी, उसका सब टाइटल है Jacques Lacan and the Ecole Freudienne, ठीक है। वो आप चेक कर लेना गूगल जब आप करोगे तो उसमें आपको मिलेगा। एक और वर्क है, इस वर्ड से किसी को प्रोनाउंसिएशन से बड़ी दिक्कत होगी थी, एक्राइट्स, पता नहीं मैंने क्या बोला होगा, लेकिन एक्रिट्स आप ऐसा कह सकते हैं, E C R I T E S. अब ये फ्रेंच वर्ड है, इसकी मैंने कोशिश की, मैंने गूगल भी किया, लेकिन एक्रिट्स कहीं एक्राइट्स बता रहे, कहीं कुछ बता रहे हैं ना। अ सिलेक्शन ये टाइटल है, एक्रिट्स अ सिलेक्शन, ठीक है, इसका ईयर पता नहीं है। The four fundamental concepts of psychoanalysis, the four fundamental concepts of psychoanalysis, अभी खुद ही देख लेना, यहाँ से आ गया ना साइको एनालिसिस। इसका ईयर है 1973। बस दो चार वर्क्स बताऊंगा, ज्यादा नहीं है ना। एक है fetishism, F E T I S H I S M, fetishism, इसका सब टाइटल है the symbolic, the imaginary and the real. जिन तीनों चीज़ों की मैं अभी बात करूंगा, ये आपने ऐसे ही इसका सब टाइटल याद रख लेना, लंबा है ना। चलो जी, ये आपके वर्क्स होंगे, हो गए। डिजायर एंड इट्स इंटरप्रिटेशन एक और वर्क है, मैं लिख देता हूँ डिजायर, क्योंकि डिजायर की भी बात करेगा, एंड इट्स इंटरप्रिटेशन। थोड़ी सी वीडियो लंबी हो सकती है, शायद एक्सप्लेन करने में थोड़ा टाइम लग जाए, पर मज़ा लेना इसका, है ना, ध्यान से समझना, प्यार से, बहुत मज़ेदार चीज़ है, क्योंकि Psychology है ही इतनी मज़ेदार चीज़। कई कई Psychology के जो स्टूडेंट्स होते हैं उन्हें सब लोग ये बोलते हैं कि क्या आप हमें देखकर हमारा माइंड पढ़ सकते हो, क्या आपको आप पता लगा सकते हो हमारे मन में क्या चल रहा है। वो बेचारे, उनका यही दुख है कि हमें सब यही पूछते हैं कि क्या आप हमारे बारे में बता सकते हो, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता, ये भगवान कोई नहीं होता है ना, ये विद्या किसी के पास नहीं होती। बस ये है कि ऑब्जर्वेशन पावर उनकी अच्छी होती है, है ना, ऑब्जर्व अच्छे से कर सकते हैं। वो तो मैं भी कर सकता हूँ, वो तो एक लिटरेचर का स्टूडेंट जो होता है उसकी ऑब्जर्वेशन जो स्किल्स होती है बहुत अच्छी होती है, बहुत डीप होती है, हम तो आंखें पढ़ लेते हैं। चलो तो अब हम सीधा ना इसके कंसेप्ट्स पे आएंगे। अब इसने ना सिगमंड फ्रॉइड, फ्रॉइड के काफ़ी जो कंसेप्ट्स थे उनको आगे लिया, ठीक है, उनकी बातें की, Oedipus Complex की बात भी की, लिबिडिनल इकोनॉमी की बात भी की इसने, है ना, वगैरह वगैरह, क्योंकि दोनों ही एक ही चीज़ से रिलेटेड थे, साइको एनालिसिस से, है ना। तो इसने ये भी कहा कि जो अनकॉन्शियस है, Jacques Lacan ने एक अलग बात कही कि जो अनकॉन्शियस चीज़ है वो भी स्ट्रक्चर्ड होती है एक लैंग्वेज की तरह। Unconscious is structured like a language, ठीक है। ये माना जाता है कि कॉन्शियस जो चीज है, चेतन मन, वही बढ़िया स्ट्रक्चर्ड और अरेंज होता है, लेकिन इसने कहा कि जो अनकॉन्शियस है वो भी स्ट्रक्चर्ड होता है लैंग्वेज की ही तरह, ठीक है। इसने एक ये बात बोली है। चलो अब फटाफट से इसकी एक है रजिस्टर थियरी, ठीक है, तो उसमें इसने थ्री स्टेजेस बताए हैं हमें, ठीक है। तो वो थ्री स्टेजेस बताया इसने, हमारा जब एक बच्चा पैदा होता है, ठीक है, उसमें वो कौन कौन सी स्टेजेस से होकर गुजरता है, उन सारी चीजों की इसने बात की है। बहुत बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है, कई बार तो ऑप्शन में यही आ जाता है कि ये तीन स्टेजेस बताओ जी क्या क्या है। चलो जी, पहली बात करते हैं हम Imaginary स्टेज, दूसरा है Symbolic, तीसरा है Real, ठीक है जी। Imaginary stage, symbolic stage, real stage, ठीक है। अब इस Imaginary को यहां पे आप मिरर स्टेज भी कह सकते हैं, गलती मैंने क्या की थी पिछली वीडियो में, मैं काफ़ी कंफ्यूज हो गया था कि ये चार स्टेजेस है या फिर तीन स्टेजेस है। मैंने चार स्टेजेस बता दिया था इनको, लेकिन ये चार स्टेजेस नहीं है। Mirror stage and imaginary stage is one thing, right? ये एक ही बात है। अभी मैं इसे समझाऊंगा ये क्या क्या है, ठीक है। तो कई बार नेट के एग्जाम में, मेरा मकसद सिर्फ नेट के एग्जाम के बारे में ही आपको उस तरीके से पढ़ाना है ना। इसके वर्क्स इंपॉर्टेंट है, इसकी टर्म्स इंपॉर्टेंट है, किसकी है, Jacques Lacan की है, कितनी स्टेजेस बताता है, तीन स्टेजेस बताता है, कौन कौन से बताता है, Imaginary, Symbolic and Real, ठीक है। मिरर भी अगर होगा Imaginary की जगह तो वो भी समझ लेना कि वही एक ही बात है, ठीक है। तो कई एक बार ये क्वेश्चन आया है कि बताओ कि इसके जो ऑप्शंस है ये तीन स्टेजेस कौन कौन सी बताता है, ये मैं खुद एग्जाम दिया था वो, तो आया एक बार ये एग्जाम। चलो जी, सबसे पहले ये कहता है, सबसे पहली स्टेज है Imaginary स्टेज, ठीक है, और Mirror stage. जब एक बच्चा पैदा होता है उसके बाद वो छह महीने का होता है, छह महीने के बाद जब वो बड़ा होता है, धीरे धीरे इधर उधर देखता है, थोड़ा बहुत चलना फिरना जितना जो भी वो शुरू करता है, रेंगना शुरू करता है ना, तो फिर वो अपनी इमेज देखता है शीशे में, लिटरली। हो सकता है बच्चा असलियत में भी देख सकता है, या फिर आप इसको सिंबॉलिकली भी समझ सकते हैं कि वो ये समझने की कोशिश करता है कि मैं क्या हूं, मेरा क्या रूप है, है ना। तो बच्चा जब एक शीशे के सामने जाता है वो खुद को देखता है कि यार मैं ऐसा दिखता हूं, ये तो ये क्या चीज है, मैं क्या हूं, ठीक है। वो ये सोचना शुरू करता है, ये Imaginary चीज वहां पे सामने आ जाती है, फिर वो इमेजिन करना शुरू कर देता है, ठीक है। इमेजिन करना शुरू कर देता है कि बाकी लोग कैसे होंगे, इमेजिन करना शुरू कर देता है कि मैं कैसा हूं, इमेजिन करना यह भी शुरू करता है कि बाकी जो लोग हैं वो मेरे बारे में क्या इमेजिन करते हैं, इमेजिन पर्सपेक्टिव क्या है उनका, ठीक है, कि वो क्या इमेजिन कर रहे हैं। तो ये जो स्टेज है इसमें बिल्कुल वर्चुअल चीजें होगी, फैंटेस्टिकल चीजें होगी, बिल्कुल फैंटेसी, इमेजिनेशन इस स्टेज में बहुत ज्यादा होगी, क्योंकि जो एक बच्चा है, छोटा बच्चा है, उसको नहीं पता है कि रियलिटी क्या है, Symbolic स्टेज क्या है, वो सिर्फ इमेजिन कर सकता है, ठीक है। तो Mirror stage इसीलिए इसको कहा गया है कि बच्चा जब मिरर के सामने जाता है, असलियत में जाए या फिर आप सोच लो एक हिसाब से कि जब वो खुद को किसी आईने में देखता है, किसी दर्पण में देखता है और समझता है कि मैं क्या चीज हूं, उसके मन में सवाल उठते हैं, वो इमेजिन करना शुरू करता है, ठीक है। तो ये जो स्टेज है Imaginary स्टेज और Mirror stage, ये एक ही स्टेज है। ये आप ये कब से कब तक होती है Mirror stage? खासकर छह से अठारह महीने, ठीक है, सिक्स टू एटीन मंथ्स के जो बीच का जो ये टाइम होता है इसे Mirror stage कहा गया है, ठीक है, Jacques Lacan के द्वारा। अब इंग्लिश प्रोनाउंसिएशन में है Jacques Lacan, ठीक है, अब फ्रेंच में है Jacques Lacan, तो अलग अलग है। फ्रेंच में न ये एन की साउंड प्रोनाउंस नहीं कर रहे हैं, जैक्स पढ़ रहे हैं, इंग्लिश में याक पढ़ रहे हैं, तो बहुत सारी इसमें वेरिएशंस होती है यार, इसमें हम फाइनल नहीं पहुंच सकते, ठीक है। हाँ, कुछ चीजें हैं जो मैंने आपको बता दी, ठीक है, Jacques Lacan आप इसको पढ़ सकते हो, ठीक है। तो ये Mirror stage, Imaginary स्टेज का मैंने आपको बता दिया, ठीक है। अब आती है हमारी Symbolic स्टेज। Symbolic स्टेज में क्या आ गया आपका? सोसाइटी, रूल्स, नॉर्म्स, रिचुअल्स और आपके traditions and most importantly language. ठीक है, इसमें तो सिर्फ इमेजिनेशन थी, Imaginary स्टेज है ये, मिरर स्टेज है, ठीक है, पहली स्टेज है बच्चे की 6 से 18 महीने के बीच में। फिर ये Symbolic स्टेज आती है। अब फॉर एग्जाम्पल आप एक अभी पैदा हुए हो, ठीक है, अब आप जब बड़े होते हो आपने सोसाइटी का एक हिस्सा बनना है, ठीक है, तो Symbolic स्टेज से ये क्या कहता है कि ऐसे सिंबल्स जो एक Symbolic ऑर्डर होता है सोसाइटी में, हमें वहां फेंक दिया जाता है। फॉर एग्जाम्पल मैं एक हिंदू, आप एक मुस्लिम हैं, आप क्रिश्चियन भी हो सकते हैं, आप बुद्धिस्ट भी हो सकते हैं, कुछ भी हो सकते हैं, आपको उस धर्म में फेंका गया है। एक हिसाब से ये समझो कि ऊपर से आपको फेंका, चल भाई तू हिंदू धर्म में जाएगा, तू मुस्लिम धर्म में जाएगा, तू वहां जाएगा। तो एक Symbolic ऑर्डर है सोसाइटी का, उसके एक पर्टिकुलर रूल्स एंड रेगुलेशंस होंगे, नॉर्म्स होंगे, है ना, रिचुअल्स होंगे, अलग ट्रेडिशन, ट्रेडिशन होंगे, अलग लैंग्वेज होगी, ठीक है। तो जब ये सारी चीजें इंट्रोड्यूस होती है एक बच्चे के लिए तो उस स्टेज को कहते हैं Symbolic स्टेज, ठीक है। अब इसमें एक बात और कही है कि ये कम्युनिकेशन, लैंग्वेज है तो कम्युनिकेशन होगी, है ना, कम्युनिकेशन तो सोसाइटी में जब कम्युनिकेट करता है बच्चा लैंग्वेज के थ्रू एक Symbolic ऑर्डर के अंदर। अब फॉर एग्जांपल मैं हूं, मैं मान लो मैं जनरल हूं, ठीक है, हम एक मियाँ कम्युनिटी से आते हैं तो हम राजपूत है, तो अब कुछ जो हमारे से नीचे वाले लोग हैं वो उनसे हम अलग बिहेवियर होगा हमारा कि हाँ ठीक है आपसे हम ऐसे बिहेव करेंगे, आपको नमस्ते नहीं करेंगे, या फिर आपके घर आना जाना हर चीज़ का एक अलग सिस्टम होगा। उनसे और लोअर कास्ट है तो उनके साथ अलग होगा कि इन्हें छूना नहीं है, अनटचेबिलिटी होगी। तो सोसाइटी में ये सारी चीज़ें होती है। तो मुझे उस Symbolic ऑर्डर में फेंका गया है, मेरा जन्म उस Symbolic ऑर्डर में हुआ है, उस सोसाइटी में हुआ है, उस कम्युनिटी में हुआ है, ठीक है। अब यहां पे मुझे एक चीज एक्सेप्ट करनी पड़ेगी, name of the father, name of the father, ये भी इसी का कंसेप्ट है ना, नेम ऑफ द फादर। अब जब मैं ये एक्सेप्ट करूंगा कि मेरे पापा का नाम क्या है, नाम से मतलब है कि उनका ओहदा क्या है, क्या कास्ट है, क्या रिलीजन है, तभी मैं सोसाइटी में कम्युनिकेट कर पाऊंगा, ठीक है। लैंग्वेज में मैं एंटर करूंगा, ठीक है। इस स्टेज में बच्चा लैंग्वेज में एंटर करता है और ये सारी चीजों में एंटर करता है, उसे पता लगता है कि सोसाइटी में क्या क्या चीजें, क्या क्या सिंबल्स है, क्या एक Symbolic ऑर्डर है जो उसे फॉलो करना पड़ेगा थ्रू आउट हिज और हर लाइफ, ठीक है। तो ये मैंने आपको बता दिया सिंपल तरीके से, मैं ज़्यादा टेक्निकलिटीज़ में नहीं घुसना है, है ना। मैंने बहुत अलग-अलग सोर्सेज से पढ़ा है वैसे इसको, तो मैं फिर भी कोशिश कर रहा हूँ कि मैं जितना सिंपल हो सके उतना सिंपली आपको बताऊं। फिर आती है हमारी रियल स्टेज। रियल स्टेज है बिल्कुल ऑथेंटिक, अनअवॉइडेबल, अनचेंजेबल, मतलब कि इसे चेंज ना किया जा सके, जो अवॉइड ना की जा सके, जो बिल्कुल ऑथेंटिक है, अनचेंजेबल ट्रूथ जिसे हम कह सकते हैं, सच्चाई। ये सच्चाई एक ऐसी चीज है, देखो Symbolic तो वो है, हम अब मैंने एक लोअर कास्ट से बुरा बिहेवियर करना, इसमें कोई सच्चाई नहीं है, ये सिर्फ एक Symbolic ऑर्डर है जो किसी सोसाइटी ने, पुराने लोगों ने रिचुअल्स बनाए हैं और ये टूट भी रहे हैं अब, ठीक है, लेकिन इसमें कोई सच्चाई नहीं है, इसमें कोई ऑथेंटिसिटी नहीं है, ये सिर्फ बनाया गया है, ठीक है। तो रियल वर्ल्ड या फिर रियल स्टेज वो स्टेज होती है जिसमें सब कुछ बिल्कुल रियल है, उसको हम चेंज नहीं कर सकते, बिल्कुल ऑथेंटिक है। अब रियलिटी, अब देखो कई बार क्या होता है कि हम खूब मजे कर रहे हैं ना, हमें लगता है कि हमारी लाइफ एक मिली है, इसे को एंजॉय करो, ठीक है। एकदम से क्या होता है, कोई बाढ़ आ जाती है, कोई भूकंप आ जाता है, तो हमें एहसास होता है यार नहीं यार, रियलिटी तो ये है, है ना, हम तो ऐसे ही मजे कर रहे हैं ना, कई लोग पढ़ नहीं रहे जिंदगी में, कुछ भी नहीं कर रहे, ठीक है, मजे कर रहे हैं बस। तो जब उन्हें लगता है कि यार एक्सीडेंट हो गया, दस लोग, ओ, उन्हें एहसास होता है कि यार ये लाइफ तो सच में हम तो वेस्ट कर रहे हैं लाइफ को। तो एक सच्चाई जब हमारे सामने आती है तो वो होता है। अब सच्चाई तो ये है कि फौजी है जी, बड़े देशभक्त होते हैं, देशभक्ति के लिए कुर्बान हो गए, शहीद हो गए, लेकिन सच्चाई तो ये है कि उनके घर जाके उसके माँ बाप को पूछो कि आप पे क्या बीत रही है जब कोई शहीद होता है, ठीक है, तो सच्चाई वो है। तो ये रियल स्टेज है जिसमें सब कुछ रियल होता है। अब इसमें थोड़ी सी कंफ्यूजन ये है कि कई जगह मैंने पढ़ा कि ये बिल्कुल स्टार्टिंग में आती है जब बच्चा पैदा होता है, ठीक है, तो उस तरीके से मैं एक्सप्लेन करता हूं। अब इसमें क्या कहते हैं कि बच्चा मान लो अभी अभी पैदा हुआ है, ठीक है, छोटा सा बच्चा है, अभी भी पैदा हुआ है, ठीक है। अब इसमें क्या कहते हैं कि रियल स्टेज में कुछ नहीं होता, सिर्फ नीड होती है, हमारी जरूरतें। वो नीड, अब बच्चा पैदा हुआ है, उसकी जरूरत है दूध पीना है उसको, ठीक है, इसमें वो मुस्लिम है या हिंदू है या वो क्रिश्चियन है या फिर किसी भी सोसाइटी से आता है, वो मैटर नहीं करता है। हिंदू का बच्चा भी दूध पिएगा, मुसलमान का बच्चा भी दूध पिएगा, लेकिन वो जो नीड है उसकी, डिजायर, नीड, पर्टिकुलरली नीड, वो है रियल, क्योंकि वो रियलिटी है, उसकी वो जरूरत है, जब तक उसे नहीं मिलेगी वो जिंदा नहीं रह सकता, ठीक है। तो ये जो रियलिटी है वो कहा, ऐसा इस, कहा जाता है, इसमें मैंने कहीं पढ़ा कि वो बिल्कुल स्टार्टिंग में होती है जब बच्चा मतलब छह महीने से भी कम, बिल्कुल पैदा हुआ जस्ट। इसमें एक और चीज आती है रियलिटी, उसे भी कहा गया है, उस नेचर को भी कहा गया है जब बिल्कुल हमें, हम सेक्सुअल, सेक्सुअली हम बिल्कुल एक्टिव हो जाते हैं, हमारी सेक्सुअल जो डिजायर्स है, नीड्स, देखो बॉडी, हम ह्यूमंस है, एनिमल्स भी है, सबकी सेक्सुअल नीड्स होती है, डिजायर्स होती है जो पूरी होनी चाहिए, पूरी नहीं होती वो उसकी अलग वजह है, किसी पे सोसाइटल जो है रिस्ट्रिक्शन है, किसी का कुछ है, किसी का कुछ है। लेकिन इसमें यह भी कहा गया है कि जो एक सडन हमारी नीड होती है पॉपुलेशन की, एक एनिमल है जब उसे वो बिल्कुल हीट में आता है तो उसे चाहिए कोई ना कोई, ठीक है, तो वो उसकी रियल रियलिटी है वो, ठीक है, उसकी नीड है वो, उसको वो जब तक मिलेगा नहीं उसको शांति नहीं मिलेगी, ठीक है। तो इसमें इद ईगो सुपर ईगो वगैरह वगैरह भी आता है। इसमें एक बात इसने और भी बोली कि जो ईगो है वो फॉर्म होता है इसमें Imaginary स्टेज में, ईगो, इद ईगो सुपर ईगो, मेरी वीडियो देख लेना आपने Sigmund Freud वाली, उसमें एक्सप्लेन किया मैंने क्या होता है, ठीक है। तो लिबिडिनल चीज़ें, वो सारी सेक्स से रिलेटेड चीज़ें हैं, डिजायर्स है हमारी, सेक्सुअल नीड्स है, ठीक है। तो Psychoanalytic Literary Theory में इन चीज़ों की बात तो होगी ही होगी, ठीक है। अब Sigmund Freud तो कहता है कि जितनी भी हमारी इंस्पिरेशन है, मोटिवेशन है, एनर्जी है, वो सब Libido से आती है। Libido मतलब हमारी सेक्सुअल डिजायर्स है ना। अब कई लोग, अब ये डिजायर की कुछ अलग बात करेगा, ठीक है। तो अभी मुझे लगता है कि आप ये समझ गए हो Imaginary, Mirror stage, Symbolic और Real क्या चीज़ें हैं, ठीक है। तो चलो जी अब आगे बढ़ते हैं, इसके दो कंसेप्ट है छोटे छोटे, उसको डिस्कस कर लेते हैं और फिर वीडियो को विराम देते हैं, ठीक है। मैं उम्मीद कर रहा हूँ भाई आपको मजा आ रहा होगा, है ना। मजा ना भी आ रहा होगा तो मजा तो लेना पड़ेगा भाई, इन चीज़ों में मजा तो लेना पड़ेगा। हर कहीं मजा लेते रहते हो, अच्छी चीज़ों में मजा लो, इन पढ़ाई में अभी मजा लोगे तो बाद में ज़िंदगी भर मजा करोगे। अभी दूसरी चीज़ों में मजा ले लिया तो बाद में सज़ा मिलेगी, है ना। तो सज़ा से अच्छा है अभी थोड़ी सी सज़ा काट लो, बाद में मज़े करो जीवन भर। चलो जी, डिज़ायर, डिज़ायर की बात करता है ये कि डिज़ायर क्या है। ये बोलता है कि डिज़ायर है the desire of the other. लेकिन एक बात बोली है कि the man's desire is the desire of the other. अब वो अदर कौन है? अदर है दूसरे लोग भी आप कह सकते हो, इसने अदर की भी बात की है ना, the other. तो अदर ये है कि कोई अथॉरिटी है, ठीक है, मान लो कोई रिलीजन है, कोई लॉ है, कोई भी चीज़ है जिसकी अथॉरिटी है सोसाइटी में, उसे आप अदर कह सकते हैं, ठीक है। तो डिजायर इसने कहा है कि अब जब हमें लगता है कि यार उसके पास कार है, उसके पास गर्लफ्रेंड है, उसके पास बढ़िया घर है, ठीक है, तो वो उस हमें डिजायर होती है कि उसकी क्या डिजायर है, ठीक है। दूसरों की जो डिजायर है वो हमारी डिजायर बन जाती है कि यार हमारे पास ये नहीं है, हमारे पास वो नहीं है। हालांकि हमारे पास ज़रूरत के लिए सब कुछ पूरा होता है, लेकिन हमें लगता है कि नहीं यार उसके पास वो सब है, तो मतलब दूसरे के पास जो है वो हमें पचता नहीं है, हमें डाइजेस्ट नहीं होता कि नहीं यार मुझे भी चाहिए, मुझे भी ऐसा सब कुछ चाहिए। तो डिजायर को इसने एक और नाम दिया Lack, ठीक है जी। वजह इसको बताइए, इसने बताया कि Lack, कि किसी चीज की कमी होना डिजायर को पैदा करता है, ठीक है, किसी चीज की कमी होना डिजायर को पैदा करता है। सेक्स की बात नहीं करेगा ये, ये नहीं बोलेगा कि हमारी जो सेक्सुअल जो डिजायर्स है वही सब कुछ है ना। ये प-, इसने डिजायर की ये बात बोली कि जो दूसरों की डिजायर है वो हमारी डिजायर बन जाती है, दूसरों का जो Lack है वो हमारा Lack बन जाता है, ठीक है। हालांकि हमारे पास सब कुछ पूरा होता है, लेकिन हमें टेलीविजन एड्स में वो फिर कल्चर स्टडी से रिलेटेड चीज़ें आ गई, सब कुछ उसमें डिस्कस किया है कि कैसे मीडिया हमें ओवर पावर करता है ना। तो Lack जो है हमारा किसी भी चीज़ का, उससे डिज़ायर जो है पैदा होती है, ठीक है। Lack और डिज़ायर ये दो कंसेप्ट भी Jacques Lacan के ही है, इसको आपने याद रख लेना है, ठीक है।
तो मैं समझता हूँ कि मैंने अपनी ओर से पूरी कोशिश की है कि काफ़ी देर पढ़ाई की मैंने इसके बारे में, तीन चार सोर्सेज से मैंने पढ़ा है ना, तो मैं फिर इस नतीजे पे पहुंचा जो कुछ भी मैंने आपको अभी पढ़ाया। तो देखो भाई, मैं लिटरेचर का टीचर हूँ, ठीक है, स्टूडेंट भी और टीचर भी, तो मैं तो उसी पर्सपेक्टिव से पढ़ाऊंगा। मुझे नहीं पता आप साइकाइट्रिस्ट हो, आप क्या आपका नज़रिया है, क्या आपकी पढ़ाई है, लेकिन मैंने सिर्फ ये चीज़ें आपको बता दी कि Jacques Lacan के कुछ वर्क्स बता दिए, उसके जो मैंने थ्री स्टेजेस है उनको अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया अपने हिसाब से, है ना, अच्छे से। और बाकी मैं उम्मीद करता हूँ आपको समझ आया होगा, है ना। तो बाकी अच्छा लगेगा लेक्चर तो कमेंट्स करके बता देना भाई, है ना। मैं आपसे ये नहीं मांगता भाई सब्सक्राइब करो, शेयर करो, वो करो, फलाना ढमकाना करो, मुझे उससे कुछ नहीं है, क्योंकि मेरे को पता है कि जिसकी हेल्प हो रही है मेरे लेक्चर से वो अपने आप ही कर देगा, है ना। वो कोई बोलने की बात नहीं होती है, वो रोने वाला काम नहीं है। बात यह है कि बस कमेंट्स आप करें अगर, तो मुझे पता लग जाएगा कि कैसा रिस्पॉन्स आ रहा है। फीडबैक बहुत ज़रूरी होता है ना, तो आपने कम्युनिकेशन पढ़ा होगा तो फीडबैक बहुत ज़रूरी है, तो फीडबैक ज़रूर दिया करो मुझे, और मुझे काफ़ी अच्छा लगता है। मैं सारे कमेंट्स पढ़ता हूँ, हालांकि सबका रिप्लाई नहीं कर पाता, लेकिन पढ़ता सारे कमेंट्स हूँ, तो सारे आप किया करो, ठीक है। You can also follow me on Instagram, Dana Multitasker is the name, ठीक है। वहाँ पर और मज़ेदार वीडियोस आप देख सकते हो, और बाकी एंजॉय करो। इस लेक्चर में आज इतना ही, आप देखते हैं अगले लेक्चर में मिलते हैं क्या बनता है।